सान भायू आज इस वीडियो के अंदर हम आपको दो ऐसे मशिनों के बारे में जानकरी बताएंगे कि जिससे आपका दो से तीन लाख रुपे का फाइदा हर साल होने वाला है दोस्तो इस वीडियो में हम आपको ऐसे एक आईटी इंजिनेर से मिलो आएंगे कि इनकी कमपणी किसानों के लिए नए नए मशिनरी बना रहे हैं लेकिन साल 2022 में इस कमपणी ने दो ऐसे नए इंजिन इज़ाद किये कि जिसके वज़े से किसानों का सालाना दो से तीन लाख रुपे का फाइदा होता आ रहा है करनटक के साथ-साथ महराष्टरा, पंजाब, हर्याना और पूरे भारत के अंदर इनकी मशिने धूम मचा रहे हैं दोस्तों ये मशिने इतनी जबरदस्त है कि किसानों के एट्टो जेर का आप किसी भी प्रकार की खेती करते हो आप चाहे बागवानी करते हो, चाहे सबजयों की खेती करते हो, चाहे गन्ना गलागते हो, किसी भी प्रकार की खेती अगर करते हो तो ये मशिन आपका 2-3 लाख रुपे का फाइदा गयारंटेड सालाना करने वाले है तो पूरी तरह से डिटेल लाइव डेमो हम आपको इस वीडियो के अंदर दिखाने वाले है तो दोस्तो बने रहे वीडियो के साथ अगर आप चैनल को अगर नहीं है तो जरूर किसान हिल प्लाइन चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बगलना भाई किती के अंदर A2Z काम करने वाली किसानों का सालाना 2-3 लाख रुपे फाइदा करने वाली दो नए मशिनों के मॉडल के बारे में हम जानकारी लेने वाले है और साती साथ लाइव डेमो भी दिखाने वाले दोस्तो आज इस वाले के माध्यम से हम जै किसान इंजिनेरिंग इस कमपनी जो की एक IT इंजिनेर जो की करने टक में स्तित है तो उन्होंने बहुत साल पहले बनाई थी किसानों की जिन्दगी आसान करना, किसानों के लिए मुनःफा बढ़ाना, किसानों की लाइफस्टाइल चेंज करना, किसानों को किसानी आसान बनाना इस उद्देश से उन्होंने कमपनी निकाली थी और बहुती शांदार तरीके से परफॉम करते हुए 100% सक्सेस रेट से एक कमपनी बढ़ते हुए आई है तो दोस्तो आये जानते हैं इन मशीनों के बारे में तो दोस्तो इस मशीन का नाम है सिंगल विल नैनो टैक्टर इसे आप सिंगल विल पावर टिलर भी कह सकते हैं सिंगल विल पावर विडर भी कर सकते हैं और इसे आप नैनो टैक्टर भी कह सकते हैं दोस्तो जो भी काम आप टैक्टर से कर सकते हैं उसके लगबग आप 90% काम आपके खेती के अंदर इस मशीन के द्वारा कर सकते हैं दोस्तो यह है पहला मॉडिल जिसे किसान क्राफ्ट फार्मबॉय इंजिन लगाया गया है दोस्तो इसे बनाते समय भारत की विभिन प्रकार की जो भी खेत है उसकी कंडिशन को ध्यान में रखते हुए किसानों की जो जो भी नीड से उनको वहाँ पर मद्य नदर रखते हुए इन मशीनों को डिजाइन इस कमपनी ने किया है इस मशीन के द्वारा आप नाली करना हो गया खर्पद्वार हटाना हो गया साती साथ बेड़ बनाना हो गया पर पोधो को मिट्टी लगाना हो गया तो ऐसे एट टू जेड काम इस छोटी सी मशीन के द्वारा आप कर सकते हैं और जिसे चलाने में भी आपको किसी भी प्रक ने इस मॉडल में या जो भी मॉडल यह कंपनी बनाती है तो क्वालिटी में एक पैसे का भी वो कंपनी डिफेक्ट वहाँ पर नहीं देती दोस्तों इस कंपनी की खास बात ऐसी है कि यह क्वालिटी के लिए किसी भी प्रकार का कॉंप्रमाइज ने करती बहुत सारे पावर ट्रैंसपर्मिंग इलेमेंट रहता है तो वह भी भूब खराब क्यूटी का बैटा देल सांधी साथ इसकी जो की ओप्रेटिंग है और लग लेवल पर ही जाती चालना भी बहुत आसान होता है किसानों को ज्यादा ग्रेशन भी नहीं होता दिन बर काम करके भी इसे किसान जादा नहीं थक पाता तो मतलब पूरी तरह से comfortable यह मशीन किसानों की नीड को समझ में मद्य नदर रखते हुए इस company ने बनाई है तो आए बात करते हैं दोस्तों इस से हम क्या-क्या काम करते हैं इस model से हम किसी भी प्रकार की खीटी अगर कर रहे हैं आप बागमानी करते हो आप फलो की खेती करते हो आप सब्जों की खेती करते हो या आप धान की खेती करते हो किसे भी प्रकार की खेती हो तो उनकी दो जो पोदों के बीच में या दो लाइन की बीच में अगर छुटी से जगा आपके पोदों के बीच में अगर रहती तो उसके अंदर काम करने मे ये छोटी मशीने पूरी तरह से आपका सहाइधा करती है इसे आप खरपतवार हटाना हो गया पोदो को मिट्टी लगाना हो गया नाली वहापर्क बनाना हो गया साथी साथ कल्टीवेटर का भी काम कर सकते और साथी साथ इसे ऐसी एक आरेज्मेंट कंपनी दी है कि जो आपक किसी प्रकार का चेन या बेल्ट लागा के पीछे रोटा वेटर या कोई भी ऐसी घूमने वाली चीज जैसी के आपका छोटा सब पंप हो गया स्प्रेइंग पंप हो गया उससे पावर आप लेके पावर ट्रांसफॉर्म करके किसी भी मशीन को अगर आप अटेश कर सकते हों और पूरी तरह से इसका यूज कर सकते अभी बात करते इसके साथ क्या-क आटेश्मेंट कंपणी फरी में देती हैं और क्या-क आटेश्मेंट हम ए्ष्रा लगवा सकतेram. इस मॉडल के अंदर आपको 3 काल्टीवेटर कंपणी यहा पर दीती है एक बडा-वाला दो छो पनी की और से आपको आटेशमेंट फ्री में मिल जाती है और अगर आप चाहो तो ये जो की आटेशमेंट आप देख पा रहे हैं जैसी कि ये दो वील हो गए अभी ये दो वील का फाइदा ऐसा है कि अगर आपके समझो आपका खेती का काम हो गया आप खेती से मशीन घर तक आना चाहते हुँ तो आपको इंजिन चालू करने की कोई भी जरूरत नहीं तो यह वी इफाराप आगे आटेषच करके आप जहाहँपर आपका वह डामबर का रोड हो गया कोई कच्चा रोड हो गया तो उसके आरेम से डगेलते डगेलते आरेम आपके अपने घर तक ये मशीन ले जा सकते हो जिससे कोई भी परिशानी या कट नहीं की कोई मतलब प्रॉब्लेम नहीं होगा और उसका पेट्रोल या जो भी इंदने तो वो भी उसके लिए नहीं लगेगा तो उसकी सेविंग आप पर होने वाली तो ये दो विल बे आप ए इस्ट्रा अटेश्मेंट के हिसाब में ले सकते हैं तो आएए बात करते हैं इस किसान क्राफ्ट फांबोई इंजिन के मॉडल के कीमत की तो दोस्तों किसान क्राफ्ट फांबोई इंजिन सिंगल विल पावर टिलर मिलता है मात्र 36,000 में हां मात्र 36,000 रुपे में ये किसान क्राप्ट फाउमबॉई इंजिन वाला मॉडेल यह पर मिल तो यह मॉडेल महराष्टरा के किसानों के लिए खास डिस्काउंड ऑफर पर भी मिल रहा है जो कि 34,000 रुपई के कीमत में विल रहा है तो महराष्टरा के किसानों के लिए कंपनी उने दो हजार रुपए का डिस्काउंट करके 34,000 रुपए को यह मॉडल उपलब्द किया है अगर आपको एस्ट्रा अटेज्मेंट आगर चाहिए तो उसके लिए ब्लेड के 500 रुपए विल दो विल के लिए पंदरा सो बेंड मेकर के लिए 35,000 तो इससाब से आपको आटेज्मे अगानी इन्जिन इस कंपनी ने लगा है तो इस फिर फिल के देज से कंपनी ने उला मॉडेल के लुके taul ने इस जय सब्वे वाकर आंगो चाहिए दो σब्सकते हैं सब्फ़ारात आपकर ने लिए कंपनी या आपको सब्सक्रेंट कर देख कर सकते हैं आवरे के काम अगर आप करते हैं तो पूरी तारा से A to Z काम भी इस मॉडल से कर सकते हैं और इस मॉडल की दूसरी खासे तहीं कि इसमें भी आच्छी कॉलिटी का मट्रेल यहाँ पर लगा है तो दोस्तों यह सेकंड मॉडल जो की होंडा इंजिन वाला मॉडल यह मिलता है आपको मात मतर 43,000 रूपए मैं जो पूरे इंडिया में आपको हों डिलेवरी मिल सकता है .1. महरास्ट्रा के किसानों के लिए इसमें 2 इन दिलोरा भी मंगवा सकते हैं, यह मशीन अगर आप इन के बारे में जानकरी चाहते हो, अगर आप इन मशीन को लेना चाहते हो, तो कंपनी का मोबाइल नमबर, कंपनी का एड्रेस, कंपनी की पूरी डिटेल आपको स्क्रीन पर दिख रहे होगी, साथी साथ इस वीडियो क के डिस्क्रीप्शन में भी आपने हमने कंपनी का पूरा प्रफाइल, कंपनी का डिटेल, वेब 사ईट, जो भी डिटेल है, हमने वीडियो के डिस्क्रीप्शन में भी डालées, तो तुरंट आप इन नमबरों पे जाके संपर करके, इन मशीनों के बारे में, जरूर जानकरी और वीडियो के बारे में आपकी राय क्या ही, कैसी लगे इंफोर्मेशन हमें कमेंट के दौरा बताएगा और अगर आप चैनल को नए है तो जरूर किसान हिल्प लाइन चानल को सब्सक्राइब करके